तो स्टूडेंट्स, पिछली वीडियो के अंदर हम 9.1 एक्सरसाइज class10 के जो है 12 क्वेश्चंस को ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो इस वीडियो में हमारे जो चार पेंडिंग क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 13, 14, 15 एंड 16, उनको कवर करेंगे। तो let get started without wasting any time. Question number 13। So question number 13 is here. So here is a light house, your A B, this is a light house, कोई ये लाइट हाउस है ए बी, ओके। सो यहाँ से ऊपर लाइट हाउस पे जब आप ए पॉइंट से नीचे की तरफ देखते हो, what is your line of sight, this is A D और ए सी। जब आप ए से डी की तरफ देखते हो, डी पॉइंट पे एक शिप खड़ी है, here is a ship at C point पर भी एक शिप खड़ी है, ठीक है, एक सी पॉइंट पर और एक डी पॉइंट पर। आपने चेक करना है कि ये दोनों शिप्स के अंदर का जो डिस्टेंस है सी और डी, ये डिस्टेंस कितना है। आपको मेजरमेंट में कुछ एंगल्स दे रखे हैं, तो एंगल कौन से, उन्होंने बोला है कि अगर हम डी को देखें तो डी पॉइंट पे जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बना है, this is 30 degree, this is 30 degree. Angle के लिए आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन चाहिए, this is your horizontal line, this is line of sight, this angle is 30। If this is 30, this is also 30, these two angles are alternate, this one and this one, okay. Same for shape C, if this one angle is 45, ये complete 45 है, this one should also be a 45 degree, okay. So ये हो गया हमारे अल्टरनेट एंगल्स, ओके। अगर ये 45 हो गया तो हमारा सॉल्यूशन बड़ा आसान हो जाता है। आपको पता है 45 के अंदर परपेंडिकुलर और बेस दोनों क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। तो let get started the solution of this one. So देखिए स्टार्ट करते हैं। हमने क्या फाइंड आउट करना है, सी डी, ये हमने फाइंड आउट करना है, we have to find out the C D, okay. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इन ट्रायंगल ए बी अपॉन, अगर ए बी को डिवाइड करें, A B, this is your A B divide by B C, this is perpendicular. इस एंगल के लिए ये साइड आपकी परपेंडिकुलर है, this is perpendicular, this is base, perpendicular upon base, ये क्या होता है, this is your tan theta, tan is 45, A B आपका 75 है, बी सी आपने निकालना है, टेन फोर्टी फाइव इज 1, तो 75 इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, this is your B C, तो बी सी भी आपका 75 आ गया, ठीक है। मीटर सेंटीमीटर जो भी आपको पेपर दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, वही आप ऐसा यूनिट लगाएंगे, तो क्वेश्चन में आपका मीटर दे रखा है। सो बी सी आपका 75 आ गया, ठीक है। अब हमने क्या फाइंड आउट करना है, हमने फाइंड आउट करना है दिस सी डी, ये कितना है, ठीक है। अब फिर से लगाएंगे, अब हम लगाएंगे A B divided by complete B D. अगर कंप्लीट बी डी की बात करें This is tan thirty degree, tan thirty देखिए this is your perpendicular, this is your base, this is tan thirty, A B आपका सेवेंटी फाइव रहेगा, B D here this is seventy five, C से लेकर डी का डिस्टेंस एक्स लेट कर लेते हैं, ठीक है। From C point to D this is your x, हमने क्या लेट कर लिया इसको x. So okay, this is seventy five plus x. यहाँ पर देखिए ये जो बी से लेके डी है this is seventy five plus x, ठीक है। अब टेन थर्टी किसके इक्वल होता है, टेन थर्टी के ट्रिग्नोमेट्री टेबल की वैल्यू पिक करें, this is one by root three. अब आपको कुछ नहीं करना है, बस क्रॉस मल्टीप्लाई करके आंसर कैलकुलेट कर देना है। Seventy five root three is equal to, इसको इधर मल्टीप्लाई करेंगे सेवेंटी फाइव प्लस एक्स, ये इधर आके माइनस हो जाएगा, seventy five root three minus seventy five is equal to x, take seventy five common, under root three minus one is equal to x. आप चाहें तो क्वेश्चन को यहीं पर भी छोड़ सकते हैं, this is your x, x आपका सी से डी तक का डिस्टेंस था, ठीक है, दिस इज इन मीटर। आप यहाँ तक आंसर को छोड़ सकते हैं क्योंकि आपके बुक के अंदर यहीं पर तक सॉल्व किया हुआ है एनसीईआरटी बुक के अंदर। अगर चाहें तो आगे भी सॉल्व कर सकते हैं, अगर आगे सॉल्व करना चाहते हैं। अंडर रूट थ्री की वैल्यू कितनी है, this is one point seven three two minus one is equal to x, seventy five इसमें से माइनस कीजिए zero point seven three two is equal to x, seventy five को इससे मल्टीप्लाई करने पे 54.9 मीटर आपका आंसर आ जाएगा। So question number 13 done. So move on to question number 14. So here is the question number 14. In question number 14, a girl is playing with the balloon C D. This is a girl. यहाँ पर एक लड़की है, तो चलिए लड़की को बनाते हैं। This is a girl here. Okay, यहाँ पर एक लड़की है जो इस बैलून के साथ खेल रही है, ठीक है। तो बैलून जो है this is D H is ground, ये आपका ग्राउंड है, दिस इज द ग्राउंड, सभी का ग्राउंड है भाई, आपका क्या है, this is the ground. Okay, from this ground height is 88.2 metre. ये जो बैलून उड़ रहा है ये 88.2 मीटर की हाइट पे उड़ रहा है। पहले जब उसने यहाँ से बैलून उड़ाया था तो ये बैलून आपका 60 डिग्री का एंगल बना रहा है। Here is the 60 degree, balloon makes angle 60 degree. After some time balloon यहाँ से यहाँ चला जाता है, ठीक है। तो एंगल 60 से चेंज होकर 30 बन गया जब आप बैलून ए से बी की तरफ चला गया। जब बैलून ए से बी की तरफ जाता है तो एंगल 60 से 30 चेंज होता है। We have to find out the distance between this balloon. A से बी के अंदर हमें ये वाला डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो अभी हमें अगर ट्रायंगल के रूल लगाने हैं तो ट्रायंगल के लिए हमें हाइट सिर्फ बी जी चाहिए। देखो बी जी को कैलकुलेट करते हैं, this is a B G height. इसको कैसे लिखेंगे, कंप्लीट हाइट इज 88.2। देखिए कंप्लीट हाइट कितनी थी, ग्राउंड से इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक ही कंप्लीट हाइट 88.2 थी। इसमें से ये वाली हाइट हमें नहीं चाहिए जी एच, और ये हाइट है कितनी, दिस इज़ 1.2, क्योंकि बच्चे की हाइट कितनी है 1.2 मीटर। तो ये वाला पोर्शन जो है जी एच 1.2, इसको माइनस कर देंगे, minus here 1.2। Okay, so what is left, this is 87 metre. तो 87 मीटर जो है अब आपके पास बीच से जी तक की हाइट आ चुकी है। ओके, अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें कैलकुलेट करना है distance between A and B. A से लेके बी के बीच का डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। In triangle A E C, in triangle A E C, तो देखिए A E divide by E C, A E divide by E C, this is your perpendicular and this is the base. Perpendicular upon base क्या होता है, perpendicular upon base, perpendicular base का फॉर्मूला होता है tan theta. What is theta here, तो ये वाला एंगल कितना है, दिस इज 60 डिग्री, तो दिस इज tan 60। Tan 60 की वैल्यू कितनी होती है, tan 60 की वैल्यू होती है दिस इज अंडर रूट थ्री, तो this is under root three. A से लेके ई, इसकी वैल्यू कितनी आई, देखिए जितना बी जी है उतना ही तो ए ई होगा ना, this is also equal to A E. तो आपका बी जी आपका कितना है, बी जी निकल के आ रहा है, this is 87 metre, this is B G. A E और बी जी दोनों ही तो इक्वल है, तो ए ई भी कितना आएगा, दिस इज अगेन 87, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे 87 डिवाइड बाय ई सी, ई सी हमने निकालना है, इसकी वैल्यू हमारे पास नहीं है, यहाँ से लेके ये वाला डिस्टेंस हमारे पास नहीं है, तो इसको हमें कैलकुलेट करना है। ओके, चलिए कैलकुलेट करते हैं। व्हाट इज सी ई है, दिस इज 87, ये ऊपर चला जाएगा, रूट थ्री नीचे आ जाएगा, so this is the value of C E. Okay, अभी फ़िलहाल के लिए इसको यहीं पे छोड़ते हैं। अब दूसरी ट्रायंगल देखिए, बी, ये वाला बी जी सी, ये बड़े वाले ट्रायंगल, ठीक है, क्योंकि हमें दूसरा एंगल यहाँ पर दिया हुआ है, तो दूसरी एंगल कौन से ट्रायंगल से बन रहा है, तो आंसर है बी जी और सी से। In triangle B G C, okay, B G this is your perpendicular, this one is perpendicular and this one is the base. B G upon C G is tan thirty degree. Tan thirty कितना होता है, tan thirty is your one by root three. Again B G की वैल्यू आपकी eighty seven point eighty seven आ जाएगी। सी जी, सी से लेके जी ये डिस्टेंस भी हमें नहीं पता, this is C G remain as it is. Tan thirty is your one by under root three. Cross multiply कर देंगे, इसमें से हम वैल्यू निकाल लेते हैं। व्हाट इज सी जी, ये इधर चला जाएगा, सी जी इंटू वन, ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा eighty seven into root three. तो ये वैल्यू आ चुकी है।
अब देखो हमारे पास सी जी भी आ चुका है, यहाँ से लेके ये वाला डिस्टेंस सी जी हमने कैलकुलेट कर लिया, सी ई भी कैलकुलेट कर लिया, यहाँ से लेके ये वाला डिस्टेंस। हमें चाहिए क्या, हमें ई जी निकालना है, ये दोनों बैलून्स के बीच वाली हाइट, चाहे वो ए बी हो चाहे वो ई जी हो। आपका ए बी और E G both are same, इसको कैसे लिख सकते हैं, how can we write E G, this is C G, C G minus पूरे सी जी में से सी ई माइनस कर देते हैं, this is C E minus here. Okay, what is the value of C G, it is 87 root three minus C E, this is 87 upon root three. Okay, तो सॉल्व कर लेते हैं इसको, ये क्या आ जाएगा, इसको आपको सॉल्व करेंगे, take 87 common, this is root three minus one upon root three, तो यहाँ इसको हम कर सकते हैं। तो next is take LCM here, 87 under इसके नीचे 1 है, under root three under root three, this is your three upon this. Okay, ये आ जाएगा आपका 87 into two upon root three, पर रूट थ्री आपका डिनोमिनेटर में आना नहीं चाहिए, इसको ख़त्म करना है हमें, तो rationalise this by root three. Okay, then what we get, under root three into under root three, this is your three. Okay, अब इस थ्री की हम कटिंग करेंगे इसके साथ, तो ये बन जाएगा आपका थ्री, ये बन जाएगा 87 into two upon three into under root three, ये वाला रूट थ्री ऐसे ही है, under root three into under root three, this is three, cutting कीजिए, three to the six, two here nine, twenty nine, twenty nine को टू से मल्टीप्लाई करें, this is fifty eight under root three, इतना डिस्टेंस होगा दोनों बैलून्स के अंदर 58। यहाँ पर देखिए ये जो बैलून थे, this is the balloon A B, distance between A B and C, E G, ये डिस्टेंस आपका 58 अंडर रूट थ्री मीटर आ जाएगा। अब हमें स्टार्ट करना नेक्स्ट क्वेश्चन, ना question number 15। So here is the question number 15। Question number 15 में हमें दे रखा है a straight highway leads to the foot of the tower. So this is your highway C B, this is your highway, okay, C B is your highway, और ये हाईवे जो है इस टावर की तरफ जा रहा है, this is the tower here, A B is the tower. यहाँ पर जब हम यहाँ टावर के ना टॉप के ऊपर, यहाँ पर टावर के टॉप में कोई पर्सन बैठा है, वो जब ऊपर से सी पॉइंट की तरफ देखता है तो उसका एंगल ऑफ डिप्रेशन बनता है 30 डिग्री। तो एंगल ऑफ डिप्रेशन के लिए हमें क्या चाहिए, this is your horizontal line and this is the line of sight, this is the line of sight. Okay, तो ये वाला एंगल कितना बन रहा है, तो ये एंगल 30 डिग्री बन रहा है। अगर ये 30 है तो ये भी 30 हो जाएगा, अल्टरनेट हो जाएगा। आपको मैंने पहले ही बताया था एंगल ऑफ डिप्रेशन और एंगल ऑफ एलिवेशन इनकी मेजरमेंट सेम होती है।
उसके बाद जब ए पे बैठा हुआ आदमी डी पॉइंट की तरफ देखता है, ठीक है, तो उसका एंगल ऑफ डिप्रेशन कितना चेंज हो जाता है। यहाँ पर देखिए this angle change to 60 degree, मतलब 30 डिग्री से 60 डिग्री में चेंज हो जाता है। एक्चुअली है क्या, यहाँ पर सी पॉइंट पे आपके पास एक कार खड़ी है। So here is the car, okay. ये जब कार इस साइड को मूव कर रही है विद द यूनिफॉर्म स्पीड, इसकी स्पीड सेम है, यूनिफॉर्म स्पीड, एक ही स्पीड से मूव कर रही है, तो ये सी से पहले डी की तरफ जाएगी, फिर डी से बी की तरफ जाएगी। अगेन सी से D, then D to B. आपने पता करना है कि कितना टाइम लगेगा कार को मूव करने में डी से बी की तरफ। तो डी से लेके बी तक मूव करने के लिए कार को कितना टाइम लगेगा। और आपको ये दे रखा है, हिंट दे रखा है कि सी से लेके डी तक जाने के लिए जिसको टाइम लगता है दिस इज 6 सेकेंड। तो सी से लेके डी तक उसको 6 सेकेंड लगे कार को जाने के लिए, बी से लेके डी तक कितना टाइम लगेगा, this we have to find out. So let get started the answer. So here is A B, okay, this is your A B divided by B D, A B upon B D, this, this is your perpendicular, this is base. What is perpendicular upon base? This is tan theta, theta is here, sorry this is 60, not 30, it's a 60 degree, this is 60 degree, okay. Tan 60 की वैल्यू क्या होती है, this is under root 3, A B upon B D is equal to under root 3, तो ये वैल्यू आ गई। ओके, यहाँ से ए बी की वैल्यू निकाल दो, what is A B here, okay, cross multiply this two, under root 3 into B D, let it be question number 1। हमने बी डी की value in terms of A B निकाल ली है, अब हम सी डी की वैल्यू भी निकालेंगे। ओके, चलिए अब लिखते हैं again in triangle A B C, ये बड़े वाले ट्रायंगल की बात करते हैं, in A B C. So here is A B upon A B upon B C, this is B C, perpendicular upon base, this is base, again tan theta, tan is 30 degree, and what is 30 degree you know well, 30 degree की वैल्यू होती है 1 बाई रूट थ्री। और ये जो बी सी है, बी से लेके सी, इसको कैसे लिख सकते हैं, this is C D plus D B, ऐसे होगा ना। सी से लेके बी इसको कैसे लिखेंगे, C D plus D B. Okay, so here A B आपका ऐसे ही है, C D, what is the value of A B, hmm, A B किसके इक्वल था, this is under root three time B D, ठीक है। या तो आप बी डी की वैल्यू निकाल के पुट कर दो या आप ए बी की वैल्यू निकाल के पुट कर दो। तो चलिए इसको कम वेरिएबल में कन्वर्ट करते हैं। पहले इसको ऐसे लिख लिखते हैं, D B is equal to one upon under root three, no need to change here, ये मैंने ऐसे ही लिख दिया। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। सो क्रॉस मल्टीप्लाई करो, under root three into A B, this is under root three A B, okay, सो दिस इज़ वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये आपका आ जाएगा C D plus D B as it is. अब देखिए ए बी की वैल्यू कितनी है from one, what is your A B, A B is under root three B D, ये वाला अंडर रूट थ्री ऐसे ही रहेगा। What is A B, A B is under root three B D, this is under root three B D. तो यहाँ पर मैंने ए बी की वैल्यू पुट की है फ्रॉम वन, ठीक है, फ्रॉम वन, तो आप लिख सकते हैं फर्स्ट यूज़ किया। सी डी, सी डी ऐसे ही रहेगा, इसको भी छेड़ने की जरूरत नहीं, this is D B, under root three into under root three, this is your three, this is B D. ये वाला जो बी डी है, दिस इज डी बी और बी डी एक ही चीज़ है, इसको इधर लेकर आओ, ये माइनस हो जाएगा बी डी, ये सी डी यहाँ पर ऐसे ही रहेगा। This is three, this is one, three minus one, this is two B D is equal to C D. Okay, तो यहाँ से हम बी डी की कैलकुलेशन करते हैं। What is B D, this is C D divided by two. तो ये आ गया बी डी का relation, this is question number two. Okay, so B D कितना है, what is B D, B D is half of the C D, C D का हाफ है। अगर लेट कर ले, इफ अज्यूम कर ले, अगर आपका अज्यूम कर लेते हैं हम सी डी जो है हंड्रेड मीटर है, हंड्रेड मीटर, तो अगर सी से लेकर डी हंड्रेड है तो बी डी कितना है, B D is half of C D, तो ये कितना हो जाएगा, बी डी आपका हाफ हो जाएगा, दिस इज फिफ्टी मीटर, तो हाफ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको बी डी जो है सी डी का हाफ है। अब आते हैं टाइम की बात करते हैं। तो क्वेश्चन में ऑलरेडी आपको बोला हुआ है सी से लेके डी तक जाने के लिए आपको छः सेकंड लग रहे हैं, मतलब सौ मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए अगर आपको छः सेकंड लग रहे हैं तो पचास मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए आपको कितना टाइम लगेगा, तो आंसर इज थ्री सेकेंड। तो आपने ऐसे लिखना है, as B D is half of its half, half of B D is half of C D, therefore time required to cover B D should be half, should be half than C D. तो वो भी सी डी के हाफ होगा, दैट इज थ्री सेकेंड। तो ऐसे इसको आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। सो होप सो कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया है। तो इस क्वेश्चन के बाद हमको स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो this is the last question of the exercise, question number sixteen. So here is the question number sixteen. तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आपको क्या बोला गया स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में बोला गया आपके पास ये एक टावर है, this is tower A B, okay. इस टावर के दो डिस्टेंस, एक डिस्टेंस होगा नाइन मीटर की दूरी पर और एक डिस्टेंस है चार मीटर की दूरी पर। ये दो एंगल बने हैं, this one angle and this one angle, ये दोनों एंगल कॉम्प्लीमेंट्री हैं। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कौन से होते हैं, जिन दोनों एंगल का सम कितना होता है, नाइन्टी डिग्री। तो ये आपको इस क्वेश्चन में हाईलाइटेड पॉइंट है जो आपने याद रखना है।
This one angle and this one angle both are complementary. Complementary का मतलब 90 डिग्री। आपने क्या प्रूव करना है, ये जो टावर है, this is tower A B, इसकी हाइट 6 मीटर है। This you have to prove, क्या ये 6 मीटर है? तो चलिए चेक करते हैं, स्टार्ट करते हैं इसका सोल्यूशन। तो again solution is here in triangle. पहले बात करेंगे ए बी सी की, this is A B C, okay. A B upon B C, A B upon B C, अगर इसकी बात करूं, this is tan, okay. A B upon B C, ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस होगा तो टेन एंगल की सिलेक्शन कर लेते हैं। If this is theta, this one is 90 minus theta. क्यों? क्योंकि डी और सी ये कम्प्लीमेंट्री है, मतलब angle D plus angle C इन दोनों का सम 90 डिग्री है, ठीक है। अगर मैं सी को थीटा लेट कर लेता हूँ, if C is your theta, तो डी को क्या होना होगा, दिस इज 90 माइनस थीटा, तो डी एंगल कितना होगा, 90 माइनस थीटा, ओके। तो यहाँ पर इसको ले लेते हैं tan theta. So what is your A B, A B हमें पता नहीं है पर बी सी हमारे पास है। So this is A B upon four is equal to tan theta, this is equation number 1। फिर से बात करते हैं, this is A B upon B D, A B upon B D, this is tan 90 minus theta. What is angle है? देखिए ये आपका परपेंडिकुलर है और ये आपका बेस है, ठीक है। तो एंगल कितना, दिस इज 90 डिग्री, tan 90। अब पहचानिए इस क्वांटिटी को, ट्रिग्नोमेट्री में tan 90 माइनस थीटा क्या होता है, इसको आइडेंटिफाई कीजिए। What is B D, B से लेकर डी ये आपका 9 है, this is 9। Tan 90 minus theta, this is cot theta, ये कॉट थीटा होता है। This is question number 2। अब मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई 1 एंड 2, फर्स्ट और सेकंड को मल्टीप्लाई करें। This is your A B upon 4 multiply this is A B upon 9, okay. On right side this is tan theta, this is cot theta, cot theta, okay. तो ये लेफ्ट साइड आपस में मल्टीप्लाई हो चुकी हैं, this is left hand side and these two are the right hand side, ये मल्टीप्लाई कर दी। A B into A B, this is A B square, 4 into 9 this is your 36। ये tan थीटा ऐसे ही है। कॉट को हम क्या लिख सकते हैं, cot is nothing but reciprocal of tan theta, ये आपको बहुत अच्छी तरह मालूम है। Tan theta, cot theta is reciprocal of, ये कट जाएगा टेन से टेन, ओके। अब यहाँ पे 1 बचा, this is A B square, 36 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे, दिस इज 36। तो ए बी की वैल्यू क्या आएगी, ये स्क्वायर है तो इसकी दो वैल्यूज आएंगी, एक प्लस के अंदर एक माइनस के अंदर। तो 36 इज रूट ऑफ 6। तो देखिए इसकी हाइट 6 हो गई, माइनस सिक्स को आपको इग्नोर करना होगा क्योंकि हाइट जो है नेगेटिव नहीं होती। हेंस ए बी कितना आ जाएगा आपका, A B is 6 metre proved. तो आपने ये प्रूव कर दिया। सो इसी के साथ हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट हुई। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो please like share and subscribe. Thanks for watching.